हाई दोस्तों स्वागत है आप सबका आपी की यूट्व चैनल में बेस्ट प्रॉपर्टीव वाला में जी हाँ दोस्तों हम चाहिके इस वीडियो इस चैनल पे प्रॉपर्टीज से रिगार्डिंग वीडियो बनाते हैं प्रॉपर्टीज के एक्जिबिशन होगे रहा जी हा बढ़ा दिया है मई में ही जो के मिटिंग हो गई थी जबी जो के तैप आया है तो चलिए जो के जानते हैं इसके बारे में कितना बढ़ा दिया और आपको अभी जो कितना भढ़ना पड़ेगा जी हा दोस्तों इसके बारे में सारी आप कितना जो के लोन लोंगे कितने साल के लिए लोगे कितना EMI पढ़ेगा, सारी डिटेल कि आपको कितना पढ़ेगा ये होम लोन 20 साल के बाद, ये सारी डिटेल ग्याओके इस वीडियो में आपको बता दूँगा दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखे दोस्तों, इसलिए हमारे चैनल को ज़रूर करके रखिए चलिए दोस्तों जानते हैं होम लोन के बारे में तो मैं आपको बता दोस्तों अगर आपने जो है के 25 लाख रुप्य का कुल जो है के लोन ले लिया है होम लोन जी हां मैं होम लोन की बात कर रहा हूँ और ये भी कितने साल के लिए दोस्तों हाँ 20 साल के लिए अगर आपने लोन लिया हुआ है होम लोन और रेट ओफ इंट्रेस्ट इसका जो बैंक ने लगाया है वो 7.35% है yearly मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों 7.35% yearly आपको रेट ओफ इंट्रेस्ट लगाया गया है पिछले साल जो कि ये इंट्रेस्ट 6.69% तो खुछ तो थासर दोस्तों लेकिन अभी जो कि ये 7.35% कर दिया गया है इसलिए आपको ये इंट्रेस्ट जो लग जाएगा rate of interest और इसका ये मैं जो रहेगा आपको दोस्तों ये 19.911 रुपिये का रहेगा दोस्तों ये मैं इसका टोटल इंट्रेस्ट जो आपका जाएगा दोस्तों 20 साल में 22,88,637 रुपिये का होगा और टोटल जो आपको payment करना होगा 20 साल के बाद जो आप payment हो जाएगी पुरी वो होगी 47,88,637 रुपिये का दोस्तों ये दोस्तों टोटल जोएगा आपका amount हो जाएगा और interest जोएगा आपका सारा मेने आपको डाट डिटेल्स में बता दिया हो दोस्तों अगर दोस्तों आपको वीडियो पसना है जरूर लाइक का बटन दबाएए दोस्तों और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सब्सक्राइब नहीं किया भी तक हमारी चैनल को तो सब्सक्राइब भी जरूर करके रखिए दोस्तों धन्यवाद आप सब कहां वीडियो को देखने के लिए